तो आज सभी फ्रंचाइजों को आज आखरी दिन दिया गया था कि आज आप सभी लोग तैंकर लिजे कि किन-किन खिलाडियों को रिटेंड करना है, किन-किन खिलाडियों को ट्रेड इन करना है, ट्रेड आउट करना है और किन-किन खिलाडियों को रिलीज करना है ओक्सन के और वो deadline अब समाप्त हो गया और पहली team ने अपना released और retained खिलारियों की सूची जारी कर दी है यह team है CSK और आपको उससे भी बड़ी खबर मैं बता देता हूँ कि CSK ने अपने retained खिलारियों की सूची में महन सिंग धोनी का नाम जोड रखा है जो कि साब संकेत देर रहा है कि IPL 2024 महन सिंग धोनी खेलते हुए दिखेंगे क्योंकि IPL 2023 के समाप्ती के बास सभी प्रसंसको के मन में एक आशंका थी कि महन सिंग धोनी IPL 2024 खेलेंगे या नहीं खेलेंगे गुटने की सरजरी होनी थी और उतना लगातार एक क्रिकेट भी नहीं खेल रहे हैं तो क्या उनका फिटनेस उनको एलाव करेगा IPL 2024 खेलने में तो जो रिटेंड और रिलीश खिलारियों की सूची आए उससे यह साब जाई रहा है कि महन सिंग धोनी ने CSK मेनेजमेंट को अपना मेसेज क्लियर कर दिया कि भाईया मैं तो IPL 2024 खेलूँगा आप मुझे रिटेंड खिलारियों की सूची में रखियेगा तो आए एक नज़र डाल लेते हैं CSK ने जो सूची जारी की अपने रिटेंड खिलारियों की वो कौन-कौन से खिलारी हैं जो आपको खेलते हुए IPL 2024 में CSK के लिए कनफॉर्म दिखेंगे वही हम रिलीश खिलारियों की सूची पर भी नज़र डाल लेते हैं कि भाईया क कौन-कौन से वो खिलारी होंगे जो आक्सन टेबल पर जाएंगे जिनकी इस साल बोली लगने वाली है तो सबसे पहले एक नज़र हम देख लेते हैं कि किन-किन खिलारियों कि CSK स्क्वाइट से छुट्टी हो गई है और उनके नाम क्या है पहले खिलारी और सबसे बड़े खिलारी है बेनिश्टोक्स हाला कि इनोंने अपना नाम खुद वापिस ले लिया जिस वज़ा से CSK ने भी इनको स्क्वाइट से रिलीज कर दिया और अपने पर्स को खाली कर लिया और अगर हम बात करें दूसरे खिलारी डवेन प्रिटोरियस तीसरे भगत वर्मा सुब् CSK ने रिलीज कर दिया और अगर हम बात करें अब रिमेनिंग पर्स की CSK के पास यानि कि IPL 24 में ऑक्सन टेबल पे वो 32.1 करोड रुपए लेकर जाएंगे और इसी में से नई खिलाडियों को अपने स्कौाइड में जोडने का प्रयास करेंगे वही अगर हम देखें रिट पक्षर, डेवन कॉनवे, तुसार देस पांडे, शीवम दूबे, रुतुराज गैकवाड, राजवर्दन हंगार केकर, रविंद्र जडेजा, अजय मंडल, मुकेश चौधरी, मतीज पतिराना, अजिंक रहाडे को रिटेंट किया हुआ है, सेख रसीद, मिचल सैंटनर, स इमर जी सिंग, निसान सिंदू, प्रसान सुलंग की महेश तिक्षणा, यानि जो कोर ग्रूप है, जहां पर रिलाई करता है, मेन स्ट्रेंथ, हम बात करें, सियसके का, तो उन सभी खिलाडियों को उन्होंने रिटेंड किया हुआ है, मोहिन अली भी है, प्रिटोरियस को हल की रिलीज कर दिया है, वहीं सेंटनर रिटेंड किये गए हुए खिलाडी है, अजिंक रहाडे को रिटेंड किया है, क्योंकि पिछले संस्क्रण बहुत बहुत बहतरीन उन्होंने खेल दिखाया था, डेवन कानवे, दिपक चहर, तुसार देस पांडे, शिवम दूबे, रविंद्र जड़ेजा, जो इनके में ग्रूप है, रितुराज गाएकवाट, ये सभी रिटेंड और बाकी जिन खिलाडियों को उनको रिलीज करना था, वो रिलीज कर दिये, और उसके कारण 32.1 करोर परस में आ गया है, अब यह देखना दिल्चस्प रहेगा कि आउक्स 24 में कौन-कौन से खिलाडी रिटेंड रहा और रिलीज खिलाडियों की बात करें, तो उसमें सबसे बड़े नाम हमारे बेनिश्टोक्स हैं, फिर उसके बाद काईले जेमियस हैं, तो आज के अपने CSK के रिलीज और रिटेंड वीडियों बस इतना है, मिलते हैं आगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें